Hello everyone, welcome to Quantsapp. मेरा नाम धर्मेंद्र राजभर है। आज का टॉपिक है, आज हम उस पर डिस्कस करने वाले हैं कि ऑटोमेटिक support या resistance कैसे हम फाइंड आउट करेंगे और एक अच्छा support या resistance जिसको ब्रेकआउट होने पर मुझे एक अच्छा Intraday में ट्रेड मिल सकता है। ठीक है, सो पहले डिस्कस करते हैं कि लोग किस तरीके से resistance support बनाते हैं या कैसे वो ढूंढते हैं ऑन द इंडिकेटर बेस। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि डेटा बेस पे कितना अच्छा हमें resistance support मिल सकता है जिसको यूज़ करके हम एक अच्छा ट्रेडिंग बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए डिस्कस करते हैं। सो, अगर मैं support और resistance की बात करूं, अगर मैं support और resistance की बात करूं तो एक सिंपल है कि हमने ऐसा एक resistance ड्रॉ किया है, ठीक है, और ये support है, राइट। ये मेरा resistance है और ये मेरा support है। तो जनरली लोगों का मानना ये होता है कि अगर कोई भी पर्टिकुलर स्टॉक ऐसे ऐसे मूव कर रहा है, ठीक है, तो इसको ब्रेक करके ये ऊपर जाएगा तो मुझे यहाँ पर एक कॉल ऑप्शन में बाय करूँगा, राइट, या फिर मैं फ्यूचर बाय करूँगा, नहीं तो मैं किसी स्टॉक को परचेस करके उसको होल्ड कर सकता हूँ फॉर Intraday पर्पस। या तो फिर कोई स्टॉक ऐसे ऐसे मूव करके आया और नीचे यहाँ पर ब्रेक किया और यहाँ पर मैं यहाँ पर पुट ऑप्शन बाय करूँगा और अपने रिस्क के मुताबिक उसमें मैं प्रॉफिट बुक करूँगा। ठीक है, अभी resistance और support जो हम बनाते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्यों इतना ज़्यादा है और क्यों हम इसमें ट्रेड करते हैं पहले वो जानते हैं। ठीक है, resistance support जनरली अगर हम resistance की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि उस जो resistance है वो हम देखते हैं कि प्रीवियस हाई या फिर हम देखेंगे कि उस पर्टिकुलर लेवल पर प्राइस ने बहुत बार वहाँ पर रिस्पेक्ट किया, उसको बहुत बार उसको टच करके नीचे आया है, या हम देखेंगे कि बहुत ज़्यादा उसने वहाँ पर टाइम स्पेंड किया है। ठीक है, तो resistance का मतलब ये होता है कि उस पर्टिकुलर स्टॉक का जो प्राइस है, मान लीजिए कि उस स्टॉक का प्राइस है यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, और ये resistance मान लीजिए बना है फाइव फिफ्टी पर, ठीक है, और यहाँ पर जो support है वो बना है फोर फिफ्टी पर। ठीक है, तो ऐसा माना जाता है कि जो पाँच सौ पचास का जो resistance है वो इस पर्टिकुलर स्टॉक को ऊपर आने नहीं दे रहा है, कि यहाँ पर वो चाह, वो चाहता है कि वहाँ पर ये प्राइस उसके नीचे रहे। ठीक है, लेकिन कौन चाहते हैं कि प्राइस उसके नीचे रहे, ये इंपॉर्टेंट है। जस्ट हम ये नहीं देख सकते हैं कि यहाँ से जो टच करके प्राइस उसको टच करके वापस से रिटर्न आ रहा है, उसके पीछे रीज़न क्या है, हम रीज़न फाइंड आउट करते हैं। सिमिलरली अगर कोई स्टॉक यहाँ पर support पर आ रहा है, यहाँ से टच करके वापस जा रहा है, ठीक है, सो प्राइसिंग एक्शन के मुताबिक हम यहाँ पर अलग-अलग चीज़ देखेंगे, जैसे हम, अ, कैंडलस्टिक पैटर्न्स वो सब देखते हैं, ठीक है, उसको भी हम अलाइन करेंगे। लेकिन इसके पीछे सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न क्या होता है कि यहाँ से ये प्राइस रिवर्स कर रहा है। ठीक है, हम यहाँ पर रीज़न ये बता सकते हैं कि जो ऑप्शन राइटर्स होते हैं, ठीक है, ऑप्शन राइटर्स, ठीक है। ऑप्शन राइटर्स जो होते हैं ज़्यादातर उनका मानना ये होता है कि एक पर्टिकुलर ओटीएम लेवल पर, पर्टिकुलर ओटीएम लेवल पर वो अपनी पोजीशन बनाते हैं, न्यू पोजीशन बनाते हैं, और वहाँ पे उनका मानना होता है कि प्राइस उसके मुताबिक, प्राइस जो स्टॉक है उनके मुताबिक इसके ऊपर नहीं जा सकता या नहीं जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन market एक डायनामिक होता है, उसका market का फ्यूचर ही डायनामिक होता है, ठीक है, वो किसी trader के मुताबिक नहीं चलता है। हम जस्ट एक व्यू बनाते हैं और वो व्यू के मुताबिक हम उसमें चलते हैं, राइट। तो अगर market फोर्सेस आप देखोगे वो स्ट्रांग होता है, तो ये जो राइटर्स का जो पोजीशन होता है जहां पर वो लोग हैवी क्वांटिटी में अपना पोजीशन को राइट करके बैठते हैं, मतलब यहाँ पर कॉल ऑप्शन को क्या करेंगे, कॉल ऑप्शन को राइट करेंगे, ठीक है। तो प्राइस क्या होगा, बार बार यहाँ पर ऐसा जाता है और हम सोचते हैं कि हम यहाँ पर बाय करेंगे, लेकिन यहाँ पर जो सेलर्स होते हैं, सेलर्स सेलर्स जो होते हैं वो ज़्यादा हावी होते हैं, मतलब वो काफ़ी डोमिनेंट होते हैं, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंट होते हैं। डोमिनेंट किस वजह से होते हैं, हैवी क्वांटिटी, ठीक है, डोमिनेंट किस वजह से होते हैं, हैवी क्वांटिटी, राइट। अभी वहाँ पे मान लीजिए जो सेलर्स है वो वहाँ पर वो एक लाख, दो लाख या दस लाख क्वांटिटी वहाँ पर उन्होंने शॉर्ट किया है, हम वहाँ पर जा रहे हैं फाइव लाख क्वांटिटी या टू लाख क्वांटिटी से लेके, तो ऑब्वियसली उनकी क्वांटिटीज ज़्यादा है, राइट, तो एग्जॉस्ट हो जाएगी, ठीक है। फिर वहाँ पर क्या होगा, प्राइस वापस से रिटर्न आता है, ठीक है। सिमिलर कंसेप्ट आप बोलोगे तो वो यहाँ पर भी है। यहाँ पर क्या होता है, पुट राइटर्स होते हैं, ठीक है, यहाँ पर होते हैं पुट राइटर्स। इनका मानना क्या होता है कि प्राइस यहाँ पर आएगा, इसको टच करेगा, रिट्रेस रेस्पेक्ट करेगा और ऊपर यहाँ से चला जा सकता है, ठीक है। अभी यहाँ पर होता क्या है कि जो पुट राइटर्स हैं, ठीक है, उनका मानना होता है कि प्राइस यहाँ पर नीचे आ, नीचे नहीं जाएगा, तो अपनी पोजीशन यहाँ पर एडअप करते रहते हैं। उनका एक कोई स्ट्रॉन्ग व्यू होता है, ठीक है, अपने सिस्टम के मुताबिक, और उनको लगता है कि इससे नीचे नहीं जाएगा, ठीक है। तो प्राइस क्या करता है, यहाँ से रिट्रेस करके वापस से चला जाता है। अब ये होगा कि यहाँ पर भी मान लीजिए कुछ दस बीस लाख यहाँ पर सेलर्स हैं और बायर्स उनके मुकाबले कम है, तो डेफिनेटली वो एग्जॉस्ट हो जाएंगे और यहाँ से प्राइस वापस से रिटर्न होता है, ठीक है। तो support और resistance के पीछे सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है जो ट्रेडर्स का डेटा होता है, ठीक है। जस्ट अ मिनट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है डेटा, ठीक है। तो डेटा मुझे क्या कह रहा है पहले मुझे वो देखना है। तो अगर एक कोई resistance है, ठीक है, वहां पे जो सेलर्स हैं वो वो क्या कर रहे हैं मुझे वो देखना, वो ऐड कर रहे हैं, ठीक है, या वहां पे आप देखोगे वो अपने आप को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, मतलब वहां से एग्जिट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं कर देता हूँ कि वो एग्जिट कर रहे हैं पोजीशन, राइट। सब्ट्रैक्ट थोड़ा सा अलग टर्म हो जाता है, जैसे मैंने वो कर दिया, या फिर वहाँ पर वो एग्जिट कर रहे हैं, राइट। तो ये डेटा मुझे बताता है कि वो जो लेवल है, जो भी resistance है वो वीक हो रहा है या स्ट्रांग हो रहा है, राइट। तो अगर एडिशन हो रहा है तो वो मेरा यहाँ पर स्ट्रांग हो रहा है, अगर वो अपनी पोजीशन वहाँ से एग्जिट कर रहे हैं तो मतलब वीक हो रहा है। इनका मतलब ये दर्शा रहा है कि जो सेलर्स हैं वो अपनी पोजीशन एग्जिट कर रहे हैं क्योंकि उनमें एक डर आया हुआ है कि ये जो स्टॉक है या फिर इंडाइसेस जिसमें भी जो भी अंडरलाइंग एसेट में हम ट्रेड कर रहे हैं वो यहाँ से ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो होगा यूँ कि उनके जो पोजीशन है उसमें से अनवाइंडिंग शुरू होगी और जो 10 लाख या 20 लाख जो सेलर थे वो वहाँ से कम होकर 10 लाख पे आ जाएंगे और यहाँ पे बायर्स जो है वो इंक्रीज होते हैं और वहाँ से ऊपर जाना शुरू होता है। सिमिलरली वहाँ पर जो पुट राइटर्स होते हैं वो भी उस लेवल पे ऐड करना शुरू करते हैं क्योंकि उनको भी टाइम डिके के हिसाब से वहाँ पर प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो ये मेरा रेजिस्टेंस के हिसाब से मुझे यहाँ पर मालूम पड़ता है कि मेरा लेवल कमज़ोर हो गया कि स्ट्रांग हुआ है। अभी अगर मैं support की बात करूं, अगर मैंने कहीं पर support बनाया है, ठीक है, तो ये होगा कि वहां पर भी जो पुट राइटर्स हैं वो ऐड हो रहे हैं, अपना पोजीशन ऐड कर रहे हैं कि अपनी पोजीशन से एग्जिट कर रहे हैं या अनवाइंड कर रहे हैं, राइट। अगर ऐड कर रहे हैं तो मतलब वो जो support है वो स्ट्रांग हो रहा है, market अप ट्रेंड में जा सकता है। अगर वो एग्जिट कर रहे हैं तो मतलब वो पोजीशन वीक हो रहा है, हो सकता है कि market वहां से डाउन साइड आए, ठीक है, वीक हो रहा है तो support ब्रेक करता है तब जाके हमारा ट्रेड होता है। क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि अगर ऐसे रेजिस्टेंस है, प्राइस यहाँ पर गया और यहाँ पर ऐसे ऐसे मूव किया, रिटर्न आया, या फिर ऐसे ऐसे मूव करके वहीं पर उसने बहुत ज़्यादा टाइम पास किया और नीचे आ जाता है। कई लोग ये जो ब्रेकआउट हुआ है, ये फेक ब्रेकआउट यहाँ पे कई लोग यहाँ पे ट्रेड लेते हैं और वहीं पर वो फंस जाते हैं, जो ट्रैप हो जाते हैं, राइट। रीज़न यही होता है कि डेटा हमें कह रहा है कि यहाँ पे जो राइटर्स हैं वो एग्जिट नहीं किए हैं, राइटर्स अपनी पोजीशन और भी स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं। उसके वजह से आप देखोगे कि यहाँ पर आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि कितने सारे जो बायर्स हैं वो यहाँ पर ट्रैप हो जाते हैं, ठीक है। सिमिलर कंडीशन आप देखोगे वो पुट राइटर्स की ओर भी होता है कि स्टॉक ऐसे ऐसे नीचे आया और यहाँ पे काफ़ी उसने टाइम बिता और यहाँ से वापस से चला जाता है। यहाँ पे कई बार ऐसे ऐसे लंबा लंबा कैंडल मारेगा और लोग यहीं पर सेल करते हैं। सेल इन द सेंस यहाँ पे पुट को बाय करेंगे, ठीक है, पुट को बाय करेंगे और वहीं पर वो फंस जाते हैं और वहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा उनको नुकसान देखने को मिलता है, बिकॉज यहाँ पर उनको स्टॉप लॉस भी लगाने का मौका नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ से बाउंस बैक करता है तो आप कई बार देखेंगे कि बाउंस बैक बहुत खतरनाक तरीके से करता है, काफ़ी लंबी लंबी कैंडल मार के ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो ये सारे रीज़न के वजह से जो support और resistance में ट्रेड करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। सो अभी हम देखेंगे कि कैसे मैं एक टूल की बदौलत और उसके साथ मैं एक और फ्यूचर का डेटा अलाइन करूंगा कि मैं उसमें कैसे एक अच्छा ट्रेड बना सकता हूं जो कि मुझे एक क्वालिटी स्टॉक दे सके जिसमें मुझे थोड़ा मूव अच्छे मिले या वन परसेंट या टू परसेंट का मूव मुझे मिल सके, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो उसके लिए हम जाएंगे ट्रिगर्स पे, ठीक है। सो ये मेरा कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन है। यहाँ पर हम जाएंगे ट्रैक में और ट्रैक में जाके सेलेक्ट करेंगे ट्रिगर्स, ठीक है। तो ट्रिगर्स में मोस्टली आप देखोगे ज़्यादातर स्टॉक का ही ब्रेकआउट यहाँ पर आपको बताया जाएगा, ठीक है। ऑटोमेटिक रेजिस्टेंस सपोर्ट की जो मैं बात कर रहा था वो आपको यहाँ पर मिलेगा, राइट। आप क्या करेंगे कि चार्ट में मैंने देखा कई लोग खुद से ड्रॉ करते हैं, कई कोई लोग इंडिकेटर यूज करते हैं जो कि बहुत लैगिंग होता है। तो यहाँ पर आपको डेटा के बेस पे रेजिस्टेंस सपोर्ट मिलेगा जो एक अच्छा ब्रेकआउट आपको बता सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए बीच में आपको सारे सिंबल्स हैं, जो जितने भी एफ एन ओ के stocks हैं सारे आपको मिलेंगे, ठीक है। और उसके नीचे जो प्राइस मेंशन किया गया वो आपके फ्यूचर का प्राइस है, ठीक है, वो आपके फ्यूचर का प्राइस है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं पहले। तो यहाँ पर देखिए जैसे आरती इंडस्ट्री है, इसका करंट प्राइस 715 चल रहा है, फ्यूचर का प्राइस। एबीबी का आप देख सकते हो 8177 और अबाउट इंडिया का 27750, ठीक है। अभी हम आते हैं पहले रेजिस्टेंस की ओर। तो लेफ्ट साइड में ये जो स्ट्राइक आप देख रहे हो, ठीक है, यहाँ पे ये जो हर एक स्टॉक का जो पर्टिकुलर लेवल है, अबाउट इंडिया का 29,000, एबीबी का 9,000, ये जो स्ट्राइक है यहाँ पे highest number of call writers ने पोजीशन बनाया हुआ है। Highest number of call writers ने अपना पोजीशन बनाया, तो ये एक अच्छा रेजिस्टेंस का काम करता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर ज्यादा राइटर्स हैं तो ऑब्वियसली उसको ब्रेक करने के लिए बहुत ज्यादा फोर्स लगेगा और वो फोर्स अगर इससे बड़ा होगा तो आपको बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट मिलता है, ठीक है। फुल फोर्स के साथ आपको एक अच्छा ब्रेकआउट मिलता है। तो अगर मैं आरती इंडस्ट्री की बात करूं तो उसका रेजिस्टेंस है 731, एबीबी का 9000 है, ठीक है, एबी कैपिटल का 240 है, अदानी एंटरटेनमेंट का 3200 है, राइट। और ये अदानी पोर्ट का आप देख सकते हो 1500 का लेवल है, ठीक है। अभी हम आते हैं राइट साइड में। तो राइट साइड में ये जो स्ट्राइक आप देख रहे हैं, यहाँ पे highest number of put writers ने अपना पोजीशन बनाया है, मतलब ये एक अच्छा सपोर्ट का काम करेगा। तो अगर ये ब्रेकआउट का यहाँ पर अगर नीचे की ओर ब्रेकडाउन करता है 700 के लेवल के नीचे, तो आरती इंडस्ट्री में पुट साइड की ओर यानी बेरिश का मेरा ट्रेड बनता है, मैं उसमें पुट को बाय कर सकता हूँ, नहीं तो मैं फ्यूचर को सेल कर सकता हूँ, ठीक है। तो एबीबी का 8000, अबाउट इंडिया का 27000। तो डाउन द लाइन आप देखोगे सारे स्टॉक का आपको सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पर रेजिस्टेंस मिलेगा। ये ऑटोमेटिक सपोर्ट और रेजिस्टेंस पूरी तरीके से डेटाबेस पे आपको बन, बन के मिलता है, ठीक है। अभी इसमें हम ट्रेड कैसे लेंगे पहले वो जानेंगे कि हम कैसे स्टॉक को फिल्टर करेंगे, ठीक है। तो पहले देखिए ये जो कॉल डिफरेंस है, ठीक है, कॉल डिफरेंस ये आपका बताता है कि ये जो आरती इंडस्ट्री है यहाँ पर ब्रेकआउट किया है या फिर ब्रेकडाउन करने वा-, ब्रेकआउट करने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी स्टॉक का अगर कॉल डिफरेंस 0 से 1% के बीच में है, ठीक है, 0 से 1% के बीच में है, तो इंडिकेट करता है कि रेजिस्टेंस के पास है, इसको ब्रेकआउट करेगा तो मैं ट्रेड ले सकता हूं, ठीक है। 0 से 1% के बीच में है और ये जो चेंज इन OI है ये इसका नेगेटिव है, ठीक है। अभी नेगेटिव की परिभाषा समझिए, वहाँ पे जो राइटर्स हैं वो अपनी पोजीशन एग्जिट कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर आपको नेगेटिव दिख रहा है, ठीक है। जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा, कर रहा था कि रेजिस्टेंस कमजोर कैसे होता है, जब वहाँ पे राइटर्स अपनी पोजीशन एग्जिट करते हैं और बायर्स का पोजीशन बढ़ता है, ठीक है। तो ये आपको इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर ये नेगेटिव है। तो अगर कॉल डिफरेंस जीरो से वन के बीच में है और चेंज इन वाई नेगेटिव है तो क्लियर इंडिकेशन है कि ये अपट्रेंड हो सकता है। तो जैसे ही ये 730 का लेवल ब्रेकआउट करेगा और यहाँ पे change in Y still negative है, हम उसमें एक बुलिश का ट्रेड बना सकते हैं। हम उसमें कॉल को भी बाय कर सकते हैं, फ्यूचर को बाय कर सकते हैं, नहीं तो स्टॉक में, अ, ट्रेड करना चाहते हो तो स्टॉक भी बाय कर सकते हो, ठीक है। अभी आते हैं पुट डिफरेंस की ओर, ठीक है। पुट डिफरेंस आपको ये support की ओर है, तो यहाँ पर भी कंडीशन आपका सिमिलर है कि पुट डिफरेंस आपका कितना होना चाहिए, जीरो से वन परसेंट के बीच में, तो इंडिकेट करता है कि ये support के पास है। जैसे यहाँ पर आप A B F R L को देख सकते हो, ठीक है, support के पास है। तो अगर ये इस लेवल को नीचे की ओर ब्रेकडाउन करेगा तो मैं इसमें ट्रेड बनाने की कोशिश करूंगा। कंडीशन यहाँ पर भी सेम है कि मुझे चेंज इन वाई नेगेटिव चाहिए, जो यहाँ पर फिलहाल नहीं है, ठीक है। तो जब मेरा चेंज इन वाई नेगेटिव होगा और यहाँ पे इस लेवल को नीचे की ओर ब्रेकडाउन करेगा, तब जाके मैं उसमें पुट साइड का ट्रेड ले सकता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे कंडीशंस थे। अभी हम देखते हैं कि इसको फिल्टर कैसे करेंगे, ओके। अभी इसको फिल्टर कैसे करेंगे वो देखना है। तो कॉल डिफरेंस हम रेजिस्टेंस की ओर आते हैं, कॉल डिफरेंस पर से क्लिक करिए तो देखिए यहाँ पर आपको फिल्टर हो गया है। इसको मैं ऊपर स्क्रॉल करूंगा तो देखूंगा कि जीरो से वन के बीच में कौन से स्टॉक है, तो ये सारे जीरो से वन के बीच में stocks हैं। अभी इसमें मुझे क्लियर दिख रहा है कि ब्रेकआउट क्या कहाँ पर हुआ है। जैसे टीसीएस में ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है, 4200 का लेवल था उसको ब्रेकआउट किया है और उसमें चेंज इन हुआ है, आप देख सकते हो नेगेटिव है, तो मेरा इसमें ट्रेड बनता है। अगर मैं एनालिसिस करूं तो मैं इसमें ट्रेड ले सकता हूं, ठीक है। सिमिलरली मुझे और कहां पर कंडीशन मैच कर रही है, यहाँ पर जायडस लाइफ है, 1200 का लेवल है, ठीक है, ग्यारह सौ सत्तानवे अभी उसका प्राइस चल रहा है और यहाँ पे माइनस नाइन परसेंट आपको दिख रहा है कि चेंज इन वाई है, तो इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर ये अप ट्रेंड जा सकता है। जैसे ब्रेकआउट करेगा मैं उसमें ट्रेड ले लूंगा। अभी मैंने आपसे कहा था कि फुल फोर्स चाहिए उस पर्टिकुलर रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए, तो फुल फोर्स हमें किससे मिलेगा, हमें मिलेगा फ्यूचर के डेटा से, ठीक है। तो फ्यूचर के डेटा पे हम जाते हैं, तो उसके लिए जैसे यहाँ पर मैं कुछ स्टॉक को पहले नोट कर लेता हूँ। जायडस लाइफ है, टीसीएस हमने देखा था, ठीक है, और अदानी पोर्ट्स को देख लेते हैं। तो हम जाएंगे ट्रैक में, फ्यूचर्स, फ्यूचर्स का डेटा देख रहे हैं तो फ्यूचर्स OI में जाके बिल्टअप स्क्रिप्ट सिंबल को देखेंगे, ठीक है। ये जो टूल है ये रियल टाइम बेसिस पर काम करता है, आपको रियल टाइम डेटा देता है कैसा प्राइस चेंज हो रहा है, और यहाँ पर आपको नरेशन बताता है कि लॉन्ग बिल्टअप चल रहा है कि शॉर्ट बिल्टअप चल रहा है। ऑब्वियसली अगर मुझे Intraday ट्रेड बनाना है, वो भी बुलिश की ओर ट्रेड बनाना है, तो मुझे ये देखना है कि उस पर्टिकुलर स्टॉक में लॉन्ग बिल्टअप चल रहा है कि नहीं, ठीक है। अगर मुझे डाउन साइड की ओर ट्रेड बनाना है तो मुझे देखना है कि उसमें शॉर्ट बिल्टअप चल रहा है कि नहीं। यहाँ पर आपको चार कंडीशन मिलेगी, long, long unwinding, short and short covering. Okay, so long and long unwinding दोनों ही बुलिशनेस का सिनेरियो है। तो मैं क्या करूंगा कि यहाँ पर वो स्टॉक को एंटर करूंगा। रेजिस्टेंस की साइड जो हमने ट्रिगर्स में देखा कि रेजिस्टेंस के साइड जो स्टॉक ब्रेकआउट कर रहा है या ब्रेकआउट करने वाला है, मैं यहाँ पर आके चेक करूंगा कि उसमें लॉन्ग बिल्टअप है या नहीं। अगर लॉन्ग बिल्टअप के अलावा कोई अपोजिट वाला बताता है कि जैसे शॉर्ट या शॉर्ट कवरिंग है, तो उसमें मेरा ट्रेड बिल्कुल नहीं बनेगा, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर चेक करूंगा, हम जो वहाँ पर देख रहे थे टीसीएस देख रहे थे, तो टीसीएस को एक बार चेक कर लेते हैं। तो टीसीएस में आप देखिए यहाँ पर मुझे क्लियर इंडिकेशन दे रहा है कि शॉर्ट लॉन्ग बिल्टअप है, ठीक है। और साथ में ये भी देखिए कि OI इंक्रीज हो रहा है, प्राइस भी इंक्रीज हो रहा है, जो कि क्लियर आपका लॉन्ग बिल्टअप का कंडीशन है, ठीक है। तो ये यहाँ पर फ्यूचर का फोर्स भी मेरे साथ है कि अगर मैं टीसीएस में ट्रेड लूंगा तो मेरे सक्सेस के चांसेस ज़्यादा हैं, तो मैं टीसीएस में एक अच्छा ट्रेड बना सकता हूँ, ठीक है। अभी हम अदानी पोर्ट का देखते हैं, ठीक है। तो अदानी पोर्ट में आप देख सकते हो फिलहाल शॉर्ट कवरिंग चल रही है, ये अपोजिट में चल रहा है, ठीक है। वहां पे हमने देखा था कि रेजिस्टेंस की ओर उसका चेंज इन वाई नेगेटिव था, और वहां पर मुझे ये भी दिख रहा था कि वो कॉल डिफरेंस उसका 0 से 1 के बीच में है, बट यहाँ पर उसका शॉर्ट कवरिंग कंडीशन है, तो ये मेरे फेवर में नहीं है, तो मैं अदानी पोर्ट में ट्रेड नहीं लूंगा, ठीक है। तीसरा वाला हम देख लेते हैं जायडूज लाइफ, उसमें भी आपका कंडीशन सेम है। तो ये आपको फिल्टर करके बता रहा है कि किस स्टॉक में लेना चाहिए, ठीक है। इससे ये होता है कि आपने अगर ट्रिगर्स में, ठीक है, हम ट्रैक में जाते हैं वापस से ट्रिगर्स को ओपन करते हैं। इससे ये बता रहा है कि ट्रिगर्स में मान लीजिए आपने 8-10 स्टॉक को निकाला, ठीक है, आ, यहाँ पर हाँ, जो हाईएस्ट कॉल रेजिस्टेंस की ओर मान लीजिए 6-7 स्टॉक आए और पुट साइड की ओर भी 6-7 स्टॉक आए, ठीक है। तो हम देखेंगे कि इसमें से किसको लेना चाहिए। तो पहले हम यहाँ पर फिल्टर आउट करेंगे चेंज इन वाई के मुताबिक, जिसका सबसे ज़्यादा चेंज इन वाई होगा नेगेटिव, मैं उसको पहले कंसिडर करूंगा। जैसे यहाँ पर L I C housing finance, Tech Mahindra, ये सब मुझे बता रहा है क्योंकि इनका ज़्यादा चेंज इन वाई नेगेटिव है, और उसके नीचे टी सी एस का जो मुझे दिख रहा है, राइट। बाकी सब जगह कॉल डिफरेंस कुछ खास नहीं है, ओके, कॉल डिफरेंस ज़्यादा है। तो जो कॉल डिफरेंस है मैं वो कम देख रहा हूँ, तो यहाँ पर मुझे ये तीन स्टॉक दिख रहे हैं, राइट। अब ये तीनों स्टॉक में मैं जाके बिल्टअप स्क्रिप्ट सिंबल में चेक करूंगा कि उसमें लॉन्ग बिल्टअप है या नहीं, ठीक है। सिमिलर आप सिमिलर कंडीशन आप देखोगे पुट साइड की ओर, तो चेंज इन OI को मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पे देखूंगा कि जीरो से वन के बीच में कौन से स्टॉक है और किसका चेंज इन OI नेगेटिव है। तो यहाँ पर मेरा हिंद पेट्रो दिख रहा है, ठीक है। अभी उसके और नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर मुझे पीएनबी, देन मुझे एनएमडीसी दिख रहा है, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये टूल को यूज़ करके आप स्टॉक को फिल्टर कर सकते हो। ऑटोमेटिक रेजिस्टेंस support आपको मैंने सिस्टम बताया, इसी सिस्टम को फॉलो करके आप Intraday Intraday बेस पर एक अच्छा ट्रेड बना सकते हो, ठीक है। सो ये था हमारा ऑटोमेटिक support और रेजिस्टेंस पे सेशन, ठीक है। और भी ऐसे जानकारीपूर्ण तत्व जानने के लिए quantsapp से जुड़े रहिए। मैं धर्मेंद्र राजभर, आपका धन्यवाद।